Namaskar dosto, मेरा नाम Vasundhra Kaushik है एंड welcome और welcome back to Brain Crash Meds. जब भी हम एक डॉक्टर को विजुअलाइज करते हैं तो हमारे दिमाग में जो सबसे पहली इमेज बनती है वो होती है a person wearing a white coat and holding a stethoscope. तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे। आज हम बात करेंगे stethoscope के बारे में। तो आप सब सोच रहे होंगे कि ऐसी क्या चीजें हैं जो हमें stethoscope के बारे में जानना जरूरी है। This video is all about that. हम जब भी एक stethoscope खरीदते हैं हमें उसकी functionality चेक करना बहुत ज़रूरी है। कई बार ऐसा क्लिनिकल्स में भी होता है कि हम एक साउंड सुनने की कोशिश कर रहे हैं बट हमारे stethoscope से वो साउंड उतनी अच्छी नहीं आ रही है और हमारे बैचमेट के stethoscope से वो साउंड बहुत अच्छी आ रही है। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम stethoscope में कुछ चीज़ें देखते हैं। आज की वीडियो में हम उन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आ, हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो stethoscope होता है उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं ताकि आगे चलकर हम उनके फंक्शन समझ पाएं। तो आ, सबसे पहले देखिए, this is the stethoscope. अब सबसे पहले हम बात करेंगे तो ये जो पार्ट आप देख रहे हैं ब्लैक में, this is the ear piece, ये हमारे कान में जाता है, ठीक है। और ये जो ट्यूबिंग आप देख रहे हैं ये स्टील की बनी हुई है, इसको हम कहते हैं ईयर ट्यूब। ईयर ट्यूब का का, क्या काम होता है कि ये ईयर पीस को कनेक्ट करती है ट्यूब ऑफ द stethoscope से, ठीक है। उसके बाद आ, हम नीचे आते हैं तो ये हमारा जो दिख रहा है आपको, this is the binaural spring. Binaural spring का क्या मतलब है, ये क्या करती है, जो stethoscope है, ईयर पीस है, उसके टाइटनेस को मेंटेन करती है ताकि वो स्टेबलाइज होके हमारे जो ईयर्स हैं उस पर लग पाए। नहीं तो अगर समझिए इसकी टाइटनेस मेंटेन नहीं हुई है, ये ढीले हो गए तो ईयर पीस भी हमारे ईयर्स में ढंग से नहीं लग पाएंगे। देन हम नीचे आते हैं, ये जो पार्ट है ये <clears throat> दिस इज द ट्यूब, ये पीवीसी की बनी होती है। उसके बाद हम और नीचे आते हैं, ये स्टील का मटेरियल दिख रहा होगा आपको, इसको हम बोलते हैं स्टेम। स्टेम का काम क्या होता है, डायफ्राम को कनेक्ट करना ट्यूब ऑफ द stethoscope से। उसके बाद दिस इज द डायफ्राम और उसके पीछे है बेल, बेल पीस। ये हमारे पार्ट्स ऑफ stethoscope हैं। अब हम समझते हैं कि जो इनका फंक्शन क्या है इन पार्ट्स का। ईयर पीस मैं बता चुकी हूँ, हम इसे अपने ईयर्स में इंसर्ट करते हैं साउंड सुनने के लिए। अब मैंने क्या किया, ये मेरा डायफ्राम है, मैंने इसे पेशेंट के चेस्ट पे प्लेस कर दिया तो to listen the heart sound, heart sound, ठीक है। मैंने इसे प्रेस किया तो साउंड यहाँ डायफ्राम से ट्रैवल करके ट्यूब के थ्रू आएगी ऊपर ear tube and then it will reach ear piece and then to my ears.
ऐसे होता है हमारे साउंड का ट्रैवल। अब समझिए, ये जो डायफ्राम आप देख रहे हैं, ये क्या होता है, ये हाई पिच साउंड सुनने के लिए इस्तेमाल होता है। हाई पिच साउंड में एग्जाम्पल जैसे हार्ट साउंड, ब्रीदिंग साउंड, ठीक है। बेल का इस्तेमाल होता है लो पिच साउंड सुनने के लिए, जैसे हार्ट मर्मर्स या फिर पीडियाट्रिक के केस जो होते हैं, बच्चों की हार्ट हार्ट साउंड सुनने के लिए हम बेल पीस का यूज करते हैं। अब हमें functionality कैसे चेक करनी है stethoscope की, तो देखिए functionality ऐसे चेक करनी है, हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है stethoscope खरीदने से पहले। सबसे पहली बात, ईयर पीस। ये जो ईयर पीस आप देख रहे हैं दिस, इसका साइज बहुत ज्यादा छोटा नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज्यादा छोटा हुआ तो साउंड में साउंड के ट्रैवल में इंटरफेरेंस करेगा। अगर ईयर पीस का साइज बहुत ज्यादा बड़ा हुआ तो आप जब इसे अपने कान में इंसर्ट करेंगे ईयर्स में तो आपको अनकंफर्टेबल फील होगा। तो इसका साइज अप्रोप्रिएट होना चाहिए according to your ears. Then moving on, हम बात करते हैं ट्यूब पे, ठीक है। तो आपने देखा होगा ये तो single lumen single tube stethoscope है। डबल ट्यूब stethoscope या टू ल्यूमन stethoscope भी आते हैं, जैसे यहाँ पर है मेरे पास ये, this is a double tube stethoscope. Which one is better? Double tube stethoscope is better, क्योंकि डबल ट्यूब stethoscope क्या करता है, ये दो डिफरेंट चैनल्स प्रोवाइड करता है टू ईच ईयर्स। दो अलग चैनल हैं इसमें, दोनों अलग ईयर्स के लिए, ठीक है। ये देखिए ऊपर जाके दोनों अलग ईयर्स के लिए दो डिफरेंट चैनल है। इस वाले stethoscope में एक ही चैनल है फॉर बोथ द ईयर्स, इसलिए इसमें जो डबल ल्यूमेन stethoscope होता है उसमें जो साउंड सुनाई देती है वो थोड़ी एम्पलीफाइड सुनाई देती है। उसके अलावा डिपेंड करता है ये जो ट्यूब है इसकी थिकनेस। अगर ये थिक होगा तो इसका काम क्या होता है कि जो बाहर से एक्सटर्नल नॉइसेज आ रही हैं उनको कैंसिल आउट करना। अगर समझिए जो ट्यूब है, आपने कोई stethoscope खरीदा, उसकी ट्यूब पतली है, थिन है, तो वो क्या करेगी, वो जो बाहर से एक्सटर्नल साउंड आ रही है उसको कैंसिल नहीं करेगी और वो साउंड आपके जो साउंड्स आप सुनना चाहते हैं उसके बीच में इंटरफेयर करेगी। तो इसलिए ये अप्रोप्रिएटली थिक यानी मोटा होना चाहिए। उसके बाद वेरी uh, इंपॉर्टेंट, और कई बार हम इसे नजरअंदाज करते हैं कि जो लेंथ है, लेंथ ऑफ द ट्यूब, तो ये जो लेंथ है it should be between 25 centimetre to 35 centimetre. समझिए the length of the tube, अगर ये if it is less than 25 centimetre तो आपको पेशेंट की जो हार्ट साउंड, अभी मैं हार्ट साउंड का एग्जांपल ले रही हूँ, ठीक है, हार्ट साउंड सुनने के लिए आपको पेशेंट के बहुत नजदीक जाना पड़ेगा, तो this will make the patient uncomfortable and also you as a doctor.
अगर ये if it is more than 35 centimetre length तो बहुत ज़्यादा ही लंबी लेंथ हो जाएगी, तो जो साउंड को जो ट्रैवल करके आना है डायफ्राम से लेके ईयर पीस तक वो डिस्टेंस बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से उसका जो साउंड क्वालिटी है वो डिक्रीज हो जाएगा। तो the length should be in between 25 centimetre to to 35 centimetre. Okay, then coming on to the stem. अब ये मैंने बताया था ये मेटल का पीस जो है जो डायफ्राम को कनेक्ट कर रहा है ट्यूब के साथ, दिस इज द स्टेम, ठीक है। अब इसमें स्टेम और इसकी स्टेम हम कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो इसकी स्टेम आप देख पा रहे होंगे थिक है, मोटी है, इसकी स्टेम थिन है। Which one is better? Thick stem is better. अगर आपके stethoscope की जो स्टेम है वो थोड़ी मोटी होगी तो वो बेटर होगी, because it helps you the stethoscope to get stabilise. जब आप इसे किसी भी सरफेस पर uh, रखेंगे तो ये stethoscope को स्टेबलाइज करने में हेल्प करती है ये स्टेम। अगर स्टेम बहुत ही ज्यादा पतली है तो stethoscope को स्टेबलाइज करने में थोड़ी दिक्कत आती है। Okay, then moving on to the diaphragm. So ये डायफ्राम uh, है stethoscope का। तो जैसा मैंने बताया कि ये हाई पिच साउंड सुनने में मदद करता है। फॉर एग्जांपल हार्ट साउंड है, ब्रीदिंग साउंड्स हैं, वो सब सुनने में डायफ्राम मदद करता है। तो अगर इसका जो डायमीटर है डायफ्राम का वो बड़ा होगा तो हाई पिच साउंड आप अच्छे से सुन पाएंगे। दूसरा आ, क्या होता है, डायफ्राम के पीछे होता है बेल पीस। तो बेल पीस क्या करता है, लो पिच साउंड सुनने में मदद करता है, जैसे कि हार्ट मर्मर्स, है ना। अब कई बार गलती हम ये करते हैं कि जो बेल पीस होता है ना उसे बहुत ही ज्यादा फर्मली हम प्लेस करते हैं ऑन द सरफेस। ऐसा हमें नहीं करना है, because if you place the bell piece very firmly on any surface, bell piece will start acting like a diaphragm. तो ये क्या करेगा, इसको सुनना तो है लो पिच साउंड, बट ये सुनेगा क्या, high pitch sound. It will start behaving like a diaphragm. Okay, तो ये सब टोटल uh, पांच बातें हैं जो हमें ध्यान रखनी है बिफोर बाइंग अ stethoscope, ताकि आपका जो stethoscope है वो बेटर फंक्शनली एक्ट कर पाए। अब हम समझ गए ये सब बातें। इसके बाद हम बात करेंगे stethoscope को यूज कैसे करना है। तो ये भी बड़ी कॉमन सी बात है, हो सकता है आपको पता हो, ये भी हो सकता है आपको ना पता हो, बट इस वीडियो को पूरा करने के लिए ये बताना भी बहुत ज़रूरी है। आपको stethoscope यूज कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको वेयर कैसे करना है stethoscope. तो देखिए मैंने क्या किया, मैंने ये ईयर ट्यूब्स पकड़े, मैंने इसको खोला, ओपन किया, ठीक है। Now my ear piece are facing forward, आप देख पा रहे होंगे।
मैंने इसे उल्टा किया, ठीक है। Now my ear pieces are facing backward, so this is not the right position to wear it. Your ear pieces should be facing forward, okay? तो ये फॉरवर्ड प्लेस कर रहे हैं। Now I'll insert it in my ears, so this is the right position to wear it. उसके बाद अब मैंने ऐसे पहन लिया इनको, ठीक है, <clears throat> फेसिंग फॉरवर्ड मैंने ये पहन लिया, but I am not hearing any sound. मैं इसे टैप कर क्लिक करी, मेरे को कोई साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। ऐसा नहीं है मेरा stethoscope खराब है, ये बंद है। तो you have to open it like this. मैंने इसे घुमा दिया, अब ये ओपन हो गया है। Now I am hearing sound. मेरे को इसको क्लोज करना है, मैं इसे घुमा दूंगी, बंद हो गया। Now I am not hearing any sound. होता है कि एक टाइम पर एक ही चीज काम करेगी, यानी अगर आपका डायफ्राम फंक्शन कर रहा है तो आपका बेल पीस फंक्शन नहीं करेगा, अगर आपका बेल पीस फंक्शन कर रहा है तो आपका डायफ्राम फंक्शन नहीं करेगा। तो दोनों चीजें, बेल पीस और डायफ्राम, एक टाइम पर काम नहीं करेंगे। दूसरा, हम तीसरी चीज हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि बेल पीस का इस्तेमाल करना है लो पिच साउंड सुनने के लिए और डायफ्राम का इस्तेमाल करना है हाई पिच साउंड सुनने के लिए। There is no vice versa. तो इन तीन चीजों का ध्यान रखना है हमें before using a stethoscope. And I think अगर stethoscope से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स होंगे या किस तरह का stethoscope आप खरीद, आपको खरीदना है, वो डाउट्स इस video को देखने के बाद क्लियर हो गए होंगे। पर इसके बाद भी अगर आपको लगता है कि मुझे किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाना है तो आप comment section में बिल्कुल बता सकते हैं। Thank you for watching this video. I hope you like it. Bye.